हेलो फ्रेंड्स, Tasty Treats में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ मलाई पनीर की सब्जी। सुपर टेस्टी यह सब्जी बनकर तैयार हुई थी। बनाना बहुत आसान है और यह सब्जी आपको किसी रेस्टोरेंट में भी नहीं मिलेगी। इसे खाकर आपके टेस्ट बड खुश हो जाएँगे। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पनीर लिया है। ये घर की बनी हुई पनीर है। घर की बनी हुई पनीर बहुत सॉफ्ट होती है। इसे छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। मैं इसे ट्रायंगल शेप में काट रही हूँ, जिससे सब्जी देखने में अच्छी लगेगी। अब एक पैन लेंगे, इसमें एक चम्मच तेल डालें। तेल को हमें अच्छी तरह गर्म कर लेना है। फिर इसमें वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा Kasuri methi डालकर इसे भून लेंगे। फिर इसमें कटे हुए पनीर को डाल दें। हाई फ्लेम पर पनीर को हमें भून लेना है। पनीर को एक से दो बार पलटकर हमें गोल्डन ब्राउन कलर का कर लेना है। पनीर देखिए अच्छी तरह सिक गई है और इसमें अच्छा कलर आ गया है। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर दें। अब हमें दो प्याज, चार हरी मिर्च और एक शिमला मिर्च लेनी है। प्याज और हरी मिर्च को बारीक काट लें और शिमला मिर्च को मीडियम साइज में काट लेना है। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखें। इसमें तीन बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब अच्छी तरह गर्म हो जाए तब इसमें वन फोर्थ चम्मच जीरा डालें और जीरा को अच्छी तरह चटकने दें। फिर इसमें कुछ Garam masala डालेंगे। दालचीनी, इलायची, लौंग, काली मिर्च, साथ में कटी हुई हरी मिर्च को डाल देंगे। Garam masala और मिर्च को तेल में अच्छी तरह चटकने दें। अच्छी तरह चटकने से ही इसका फ्लेवर सब्जी में आएगा। अब इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हमें अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक फ्राई करना है। इसे हमें हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। प्याज को बीच-बीच में चलाते रहें। जब प्याज गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए तब इसमें दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे भी प्याज के साथ भून लेंगे। इसे दो से तीन मिनट तक भून लें, जिससे लहसुन अच्छी तरह पक जाए। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और इसे भी प्याज के साथ पका लेना है। टमाटर डालने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, जिससे टमाटर बहुत जल्दी और अच्छी तरह गल जाए।
जब तक प्याज और टमाटर भुन रहा है, हम इसके लिए मसाला बना लेते हैं। एक कटोरी में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच जीरा पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार कर लें। प्याज को एक बार चला दे रही हूँ, जिससे वो नीचे से जले ना। इसमें अब तैयार मसाला को डाल देंगे। इस तरह मसाला का घोल बनाकर डालने से मसालों का एक अलग ही स्वाद आ जाता है। मसाला को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। मसालों की भुनाई हमें अच्छी तरह करनी है। मसाला के साथ हमें शिमला मिर्च भी डाल देना है, जिससे शिमला मिर्च भी अच्छी तरह पक जाए। मसाला को भूनते हुए मुझे पाँच से छः मिनट हो गया है। देखिए, मसाला कढ़ाई से अलग हो जा रहा है और इससे तेल भी अलग हो गया है। इस स्टेज पर हम इसमें आधा कप मलाई डालेंगे। ये घर की रखी हुई मलाई है। यहाँ मलाई हमें अधिक मात्रा में डालना है। इतनी सब्जी के लिए आधा कप सफिशिएंट है। अगर आप पनीर की क्वांटिटी ज़्यादा ले रहे हैं तो मलाई की क्वांटिटी बढ़ा दें। इसे हमें बीच-बीच में चलाते हुए अच्छी तरह भून लेना है। मलाई बहुत दिन की रखी हुई नहीं होनी चाहिए, तीन चार दिन की रखी हुई मलाई ही डालें। मलाई को हमें मसाला के साथ चार से पाँच मिनट तक भून लेना है। इसे हमें मीडियम फ्लेम पर भूनना है। जैसे जैसे मलाई मसालों के साथ भुनेगी, इसके ऊपर तेल दिखने लगेगा। इसका मतलब मलाई अच्छी तरह पक चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें आधा ग्लास पानी डालेंगे। अब गैस का फ्लेम हाई कर दें और हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए मलाई को पकने देंगे। इसके ऊपर ढक्कन लगाकर इसे पकने दें। ग्रेवी को पकते हुए जब दो से तीन मिनट हो जाए, तब इसमें फ्राई किए हुए पनीर को डाल देंगे और इसे ढककर फिर से एक मिनट तक पकने दें। थोड़ी देर पनीर को ग्रेवी के साथ पका लेने से पनीर के अंदर ग्रेवी का फ्लेवर चला जाएगा। तब तक धनिया पत्ता को मैं काट ले रही हूँ। एक बार आप इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही यमी यह सब्जी बनकर तैयार हुई थी। ढक्कन हटाकर देखते हैं। देखिए सब्जी अच्छी तरह पक चुकी है और देखने में ही कितनी अच्छी लग रही है। इस स्टेज पर हम इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे।
Kasuri methi, धनिया पत्ता और मलाई इस सब्जी के स्वाद को बढ़ा देता है। आई होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अब अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।